तो गाइस आज हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं टोटल गेमिंग का गेमिंग रूम सेटअप टूर के ऊपर, जो कि तेरह मिनट सत्ताईस सेकंड का है और शायद से ये वीडियो मुझे व्यूज दे सकता है, ठीक है।
क्या बोला तूने?
और हम थंबनेल की बात करते हैं, तीन करोड़ रुपए का गेमिंग सेटअप लिखा हुआ है। शायद से लगता है AjjuBhai ने मुंह ऐसा खोला है करके, ऐसा लग रहा है AjjuBhai ने गाइस यहाँ पर थोड़ा सा मावा या फिर बिमल खा के मुंह खोला होगा, थोड़ा सा लाल लाल लग रहा है। और बैकग्राउंड में आप देख सकते हो गॉड ऑफ वार है बैकग्राउंड में, और बैकग्राउंड में गाइस आपको मस्त ट्रिपल पीसी सेटअप दिख रहा है।
तो भाइयों एक और बार आप सभी का स्वागत है हमारे आज के एक नए वीडियो में। मेरा नाम है अजय और आज हम लोग करने वाले हैं गेमिंग रूम टूर।
ओके, सबसे पहले गाइस मुझे ये बताओ, जो भी लोग देख रहे हो, ठीक है, ये AjjuBhai के ड्रेस में जो कार्टून कैरेक्टर है, एनिमे कैरेक्टर है या फिर जो भी है जॉम्बी है, ये है क्या? कोई मेरे को बताओ, एनिमे लवर कोई है तो मुझे बताओ, ठीक है।
वाला वीडियो जनवरी में आने वाला था, बट बाद में मैंने सोचा क्यों ना फरवरी में डालें, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था और मैं बीच में बीमार भी हो गया था।
भाई AjjuBhai का माइक काम नहीं कर रहा है क्या? नॉइस कैंसिलेशन काम नहीं कर रहा है क्या? पीछे वो कौवा चिल्ला रहा है, चिड़िया चिल्ला रहा है, सब साउंड पकड़ रहा है।
तो ये वाला जो रूम टूर वीडियो है वो बहुत ही क्रेजी होने वाला है। इसी बात पे तीन करोड़ का गेमिंग रूम है मेरा, बहुत खतरनाक।
अच्छा भाई मैंने यूट्यूब करियर में तीन करोड़ नहीं कमाए भाई, इनका गेमिंग रूम तीन करोड़ का है क्या?
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
तो आ जाओ भाइयों, जाते हैं अपने तीन करोड़ वाले गेमिंग रूम को देखने के लिए।
ओके भाई AjjuBhai का ना माइक से साउंड रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, पता है, कैमरा से साउंड रिकॉर्ड हो रहा है, मेरे को ऐसा लग रहा है। वरना साउंड क्या बढ़िया आता है भाई, वो डीजीआई का माइक है, देखो मेरे पास भी वो माइक है। What are you doing bro? मैंने कितना माइक पे कितना खर्चा किया आपको पता होगा। मेरा एक श्योर का माइक है जो मैं स्टैंड पे लाता था, ठीक है। उसके बाद गाइस मैंने दूसरा माइक खरीदा जो कि लाइक रॉड का था, तुमको पता होगा, जिसका स्टैंड टूट गया था, मैंने बोला। अभी गाइस मैं देखो नया माइक खरीदा है मैंने, अलगाटो वेव थ्री। ओ AjjuBhai के पास ये वाला माइक है, मैं फुल फेस करता हूँ, ये वाला माइक है भाई। AjjuBhai ने ना मुझे लगता है इसको ना यहाँ पर ऐसे चिपकाया, बट इसको ऑन करना भूल गए। माइक से रिकॉर्ड नहीं हो रहा है ऑडियो, पता है, कैमरा से रिकॉर्ड हो रहा है।
तो स्टार्टिंग हम लोग करने वाले हैं रेस्ट रूम से, एंड उसके बाद में तुम्हें दिखाऊंगा अपना गेमिंग रूम। बट
मेरा भाई मैं मजाक नहीं कर रहा, मेरा घर एकदम बहुत सरल साधारण सिंपल है, मैंने कभी ऐसा कुछ बनाया नहीं है। और मेरा यही रूम सिर्फ अच्छा है, बाकी रूम मेरा एकदम घर में होता है ना, इधर चड्डी पड़ा हुआ है, इधर टेबल टेबल पड़ा, चेयर के ऊपर मेरा तौलिया पड़ा हुआ है, इधर उधर पड़ा हुआ है, कुछ भी होता है ना, सब कुछ बिखरा हुआ है।
ये है सबसे पहले टीवी। टीवी पे मैं देख रहा हूँ बोरुटो, नरू।
ये नारुतो है कि बोरुटो है मेरे को पता नहीं, ठीक है।
तो ये है अपना बेड, और ये बेड
ये ऑडियो है, देखो माइक का ऑडियो देख रहे हो, अभी आया माइक का ऑडियो, कितना बढ़िया है, बट अभी गेन ज्यादा है। अब मेरे को वॉल्यूम कम करना पड़ेगा, रुको।
की सबसे खास बात यह है कि ये सिंगल बेड है, मतलब अगर डबल सोना भी चाहे तब भी कोई सो नहीं सकता है इसके ऊपर मेरे साथ में, समझ रहे हो। तो अब बाद में खैर छोड़ो यार, अभी मैं क्या बातचीत कर रहा हूँ, मुद्दे पे आते हैं। तो बेड पे ऐसे देखो, लड़कों का बेड ऐसे ही होता है, ये मत सोचना कि भाई तुम वैसे भी भाई लड़के ही होगे तो तुम्हें पता है क्या हाल है। तो देखो ये है दोनों टी शर्ट, इस पे मीम मत बनाना हो कि कोई भी, तो ये दोनों टी शर्ट में से कोई भी एक टी शर्ट मैं पहन लेता हूँ जब मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ। उसके अलावा ये है तकिया जो कि यहाँ पे पड़ा रहता है। और हाँ, यहाँ पे मैंने स्विच बोर्ड लगाया, पता है क्यों स्विच बोर्ड यहाँ पे लगाया? ताकि मैं बेड पे सोए हुए फोन चला सकूं और चार्जिंग भी कर सकूं, गेम भी खेल सकूं। और अभी इसको मैं रख देता हूँ।
अच्छा मुझे लगा उस पर तुम किस करोगे।
और इस बेड के सामने सीधा टीवी है, टीवी में वेब सीरीज भी देख सकता हूँ। खैर छोड़ो वो सब बातों को। हाँ, यहाँ पे मैंने एक शेल्फ बनवाया, ये वाला पाटिया, बट उससे पहले ये भाई, ये भाई, ये मालिक।
Samsung S twenty four ultra, YouTube का डब्बा, डीजेआई का माइक, वो तेल क्या है बे?
तो अभी हाँ, ये जो वाला सामान है ना, इसको गलत मत समझना, ये है क्लीनर।
भाई गलत ही है वो, तुम्हारा स्माइल बताता है, क्लीनर नहीं है ये,
क्लीनर वो वाली चीज, मतलब
वो वाली चीज क्लीन करते हैं आज भाई।
ये जो टीवी है ना उसका ग्लास क्लीन करने के लिए मेरे को दिया गया था, ये वाले क्लीनर का उसलिए यूज होता है। हालांकि मैं कुछ ज्यादा ही फालतूगिरी कर रहा हूँ, बट सॉरी। कैमरामैन तैयार हो जाइए, अभी सभी लोगों को हम लोगों को गेमिंग रूम दिखाना है। इसी बात पे भाइयों वीडियो को लाइक कर देना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा दो। और आज आप गेमिंग रूम में जाते हैं। तो भाइयों अभी टाइम आ चुका है अपने गेमिंग
गाइस देखो बाहर इको हो रहा था, ऑडियो आते ही चेंज हो गया, मतलब गेमिंग रूम के अंदर एकदम ऑडियो मस्त अरेंज किया गया है।
रूम को देखने का। और मैं पहले ही बता दूं, ये कोई तीन करोड़ का गेमिंग सेटअप नहीं है,
तो क्यों बोला हमको तीन करोड़, मेरे को तीन करोड़ काउंट करना था यार, मैं कैलकुलेटर लेके बैठा था, यहाँ पर कॉपी पेन लेके मैं बैठा हूँ, तुम बात करते हो नहीं। देखो मैंने कॉपी पेन में पूरा यहाँ पर लिखने वाला था कि इतना रुपए का ये, इतना रुपए, मैंने टीवी दो कैलकुलेट कर लिया यार, एक एक लाख का दो टीवी हो गया था।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
ना ही ढाई करोड़ का है। मैं मजे मजे में बोलता हूँ, ऐसे ही कुछ भी बोल दिया, मन में आया बोल दिया ऐसा। तो हाँ, मेरा जो गेमिंग सेटअप ये वाला है, इसका रियल प्राइस मेरे ख्याल से जहाँ तक मेरे को लगता है पच्चीस तीस लाख होगा। और जो मैंने सेट पे गेमिंग सेटअप बनाया था वो
पच्चीस तीस लाख था, हाँ हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, हो सकता, इतना हो सकता है।
काफ़ी महंगा था, मतलब वो लिटरली बहुत ज़्यादा महंगा था। वैसा मैं बना सकता हूँ अभी घर के अंदर, बट हाँ मैं सोच रहा हूँ बाद में बनाऊंगा। बाकी अभी आप लोग ये वाला गेमिंग सेटअप देखो, ये भी बहुत खतरनाक है, मैं दिखाता हूँ, आ जाओ। ये है मेरे पीसी दोनों के दोनों। बट हाँ, पीसी देखने से पहले आप लोगों को मेरी गेमिंग चेयर देखनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा
गाइस AjjuBhai ने मुझे ना अपना रूम पहले दिखा चुके हैं, ठीक है, फेस्टिवल से पहले दिखाया था, तो AjjuBhai का रूम मेरे को पता है पहले से ही।
साथ देती है। इसमें मैं बैठता हूँ, गेमिंग करता हूँ पूरा दिन, और कोई काम धाम नहीं, बस गेम खेलो और पैसा कमाओ। बाकी आगे बढ़ते हैं, ये है सीपीयू, ये मेन सीपीयू है, ये थोड़ा नीचे करो। इसमें रिकॉर्डिंग होती है सभी चीज़ों की। इसमें लाइटिंग वगैरह भी मैंने बहुत सही करवाया है। इसमें two zero eight zero T I लगा है, उसके अलावा सीपीयू इंटेल का है, इंटेल आई नाइन, रैम लगी हुई है। इसमें कुछ sixty four G B RAM है। और ये वाले फैन लगे हैं कोशियर के, जो लाइटिंग वाले आते हैं ना
AjjuBhai का सीपीयू और मेरा सीपीयू सेम टू सेम है, मेरे पास भी यही वाला सीपीयू है।
खतरनाक, वो सभी लगे हुए हैं। और हाँ, ये पीसी रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ होता है ये सीपीयू, सच बताऊँ तो। और ये सीपीयू के अंदर मैंने दो मॉनिटर कनेक्ट करके रखे हैं, और वो दोनों मॉनिटर है ये दो वाले। और ये मेरे हेडफोन है। और ये वाला जो मॉनिटर है ये four K monitor with one forty four hertz वाला है, मतलब काफ़ी तगड़ा है। इसमें मैं जैसे हाई ग्राफिक्स गेम हो गई, God of War, G T A five, ये सभी चीज़ें मैं इसमें खेलता हूँ। बट अगर कोई नॉर्मल वाली गेम होती है ना तो वो भी मैं इस मॉनिटर में खेल सकता हूँ, बट इसमें सिक्सटी हर्ट्स ही है, तो इस वजह से मैंने इसको साइड मॉनिटर बना दिया। हाँ, अभी बातचीत आती है ये वाले मॉनिटर की। ये वाला जो मॉनिटर है ये इसके।
ओके।
AjjuBhai के पास माइक, अरे भाई AjjuBhai के से महंगा माइक है भाई, ये माइक का प्राइस पता है अस्सी हज़ार रुपये कम समथिंग है। AjjuBhai अच्छा डी एस एल आर से रिकॉर्ड कर रहे हैं, दो रिंग लाइट है। AjjuBhai की लाइट करना था,
के साथ कनेक्ट है, ये वाले सीपीयू के साथ।
उधर भी गाइस लगा हुआ है, जेल वेल लगा रखा हुआ है।
और ये वाला सीपीयू जो है ना बहुत ज़्यादा किलर है, मतलब ये मॉन्स्टर सीपीयू है, मतलब ये सीपीयू एक ऐसा सीपीयू है जो मतलब लिटरली किल कर देगा, क्योंकि इसमें लगा है 4090 जो कि अभी का लेटेस्ट है एमएसआई का, और इंटेल का I nine इसमें मैंने लगाया है, और इसमें है एक सौ अट्ठाईस G B RAM, one twenty eight G B RAM. और हाँ, ये जो गेमिंग केस है ना, ये मतलब मेरे को छोटा पड़ रहा है,
गाइस सात आठ आठ लाख रुपए का तो सीपीयू है भाई।
I think मेरे को इसको बड़ा खरीदना है। नब्बे हज़ार के आसपास का सिर्फ कैबिनेट आता है, वो वाला बड़ा कैबिनेट मेरे को खरीदना है। बट बाद में मैंने सोचा कि अभी नहीं खरीदते, बाद में जाके खरीदेंगे। ये वाले केस में क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैंने ये वाला चीज़ क्यों हटाया है, इसमें एक तो 4090 है और साथ ही में C P U I nine है, तो हीट बहुत ज़्यादा करता है, इस वजह से मेरे को ये वाला जो पार्ट आता है ना उसको हटाना पड़ा। और हाँ, इसमें अगर यहाँ पे कैमरा मैन आओ थोड़ा, ये देखो ये वाली जो एस एस डी स्टोरेज है ना उसके लिए स्पेस नहीं है, तो मैंने साइड पे ऐसे ही रख दिया है और मैं काम चला रहा हूँ दोनों एस एस डी से ऐसे ही रख के।
ओके
हाँ, बट इसका परफॉर्मेंस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसका परफॉर्मेंस अलग ही लेवल पे है भाई। इसका ना मतलब देखो, जी जान जो बोलते हैं ना, जीपीयू और सीपीयू है, और वो दोनों तोड़ू फोड़ू है। ये वाले कंप्यूटर की बातचीत करते हैं। ये है मेरा थर्ड
भाई ब्लू एटी, ब्लू एटी माइक भाई कितने साल बाद देखा, मेरे पास ही पड़ा हुआ है ब्लू एटी माइक। देखो AjjuBhai के पास जो माइक है वो माइक देखो, मैं दिखाता हूँ। This is blue Yeti. ये देखो गाइस ब्लू एटी माइक AjjuBhai के पास भी साइड में पड़ा हुआ है, मेरे पास भी है, देख रहे हो? अरे यार AjjuBhai यार मैं भाई भी है ना, देख रहे हो सब कुछ है हमारे पास, सिमिलर चीज़ है दोनों के पास। राउटर भी गाइस फाइव जी वाला है।
कंप्यूटर जो कि बैकअप कंप्यूटर है। ये वाला पीसी बहुत ही खास पीसी है और ये तीसरा
वो AjjuBhai चश्मा पहनते, देखो ये नीचे चश्मा रखा हुआ है, देखो AjjuBhai, AjjuBhai के नीचे चश्मा देख रहे हो, AjjuBhai चश्मा पहनते, मेरे पास भी चश्मा है गाइस। लेंस कार्ट वालों ने मुझे स्पॉन्सर किया था, क्या बात करते हो, लेंस कार्ट वालों दोबारा स्पॉन्सर कर दे, ठीक है। देखो हम तो चश्मा है हमारे पास, हम भी पहन सकते हैं चश्मा। ये है ब्लू लेंस गाइस, इसको पहन के ना एकदम मस्त, कुछ भी आंखों में प्रॉब्लम नहीं होती।
कंप्यूटर जो कि बैकअप कंप्यूटर है। ये वाला पीसी बहुत ही खास पीसी है और ये तीसरा पीसी है जो कि बैकअप पीसी है। इसको मैं बैकअप पीसी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बैकअप पीसी नहीं बोलेंगे, मेरा सबसे पहला पीसी है। ये है बेंक्यू का मॉनिटर 244 हर्ट्ज का, सबसे तगड़ा वाला, 56,000 या 60,000 का मैंने खरीदा था और इसको मैंने लगाया है ये वाले सीपीयू के साथ। ये सीपीयू भाइयों लिटरली बहुत ज़्यादा मेरे लिए स्पेशल है क्योंकि ये मैंने खरीदा था जब मैं फर्स्ट टाइम गेमिंग करना स्टार्ट किया था। ये मेरा पहला सीपीयू है और इस पे लगा है इंटेल आई फाइव और साथ ही में एक जीपीयू है। वो जीपीयू का मेरे को पता नहीं परफेक्ट कौन सा जीपीयू है, अगर तुम कमेंट करोगे तो मैं बता दूंगा इसमें मैंने कौन सा जीपीयू लगाया था। बट हाँ, इसमें मैं खेलता हूँ वेलोरेंट, इसलिए मैंने ना इसको 244 हर्ट्ज वाला मॉनिटर दे के रखा है। तो वेलोरेंट वगैरह जब मैं खेलता हूँ तब इसमें खेलता हूँ, free fire जब खेलता हूँ तब भी मैं इसमें खेल लेता हूँ, कभी कभी पीसी पे खेलना रहता है तो। वैसे मैं वीडियो बनाता हूँ तब पीसी में ही खेलता हूँ, बाकी ऐसे नॉर्मल मोबाइल में भी खेल लेता हूँ। तो हाँ, ये कीबोर्ड है, ये I think बारह तेरह हज़ार का कीबोर्ड है, काफ़ी महंगा है इसलिए मैं बता रहा हूँ। ये अगर तुम लोग देखोगे ना गूगल से, गूगल्स दिखने में तुम्हें लगेगा बहुत ही नॉर्मल है, बट इसमें ना यहाँ पे स्पीकर वगैरह है, चार्जिंग वगैरह भी कर सकते हैं। ये कुछ तीस हज़ार के आसपास के है, मेरे को यूट्यूब ने गिफ्ट किया था, तो थैंक यू यूट्यूब। और बाकी तो तुम देख ही सकते हो ये राउटर है जिससे मेरे सभी पीसी को इंटरनेट मिलता है। जितने भी पीसी यहाँ पे है सभी को ये टीपी लिंक का राउटर जो है वो देता है इंटरनेट।
अच्छा।
तो ये है मेरा सेटअप। बाकी तुम टेबल देख सकते हो और भी चीज़ें देख सकते हो। ये देखो भाई, आराम से सभी चीज़ों के ऊपर सिनेमैटिक डाल दो संतोष भाई, एकदम बढ़िया से कैमरा चलाओ यार, पैसे पूरे दूंगा मैं आपको।
ओ भाई प्यार हो गया सिनेमेटिक देखकर। ओ my God, ओ भाई भाई सिनेमेटिक शुरू होने से पहले खत्म हो गया भाई।
तो अभी भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं
संतोष का पैसा काटो बे
जो कि मेरे को आप लोगों को दिखानी है। आ जाओ, ये है माइक, ये माइक गो एक्सएलआर के साथ जाता है। गो एक्सएलआर को एक बार दिखा देना, माइक को भी दिखा दो, उसका भी कोई टेंशन नहीं है। देखो ये गो एक्सएलआर है, ये साउंड बोर्ड है जिससे जो ध्वनि इससे उत्पन्न होती है, बनती है ये माइक से। ये वाला माइक जो है ना मेरे पूरे सेटअप का सबसे सस्ती कोई चीज़ है मेरे पूरे सेटअप में, गेमिंग सेटअप में, तो ये माइक है।
भाई। भाई फ्लेक्सिंग देख रहे हो, फ्लेक्सिंग देख रहे हो, फ्लेक्सिंग देख रहे हो, बोल रहे हैं कि सबसे सस्ता चीज है भाई, वो सबसे महंगा माइक है, श्योर से भी महंगा है वो।
और ये माइक की कॉस्ट है seventy six thousand, I think seventy six thousand के आसपास
भाई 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 सीपीयू इंटेल बोला, अरे इंटेल स्पॉन्सर है भाई, और कुछ बोल भी नहीं सकते मैं इसके और गाइस यहाँ पर देखो फेस्टिवल में स्पॉन्सर था ना भाई इंटेल, मेरा तो भाई राइजन लगा हुआ है, राइजन नाइन लगा हुआ है भाई। इंटेल वालों स्पॉन्सर करो मेरे को, पीसी दो तब मैं इंटेल अच्छा है बोलूंगा। मेरा राइजन है कुछ नहीं हुआ आज तक भाई, सभी राइजन है मेरा, आज तक कोई भी पीसी सीपीयू का है ही नहीं। मेरा तीन पीसी है, तीनों में राइजन लगे हुए हैं।
है। और तुम लोग बोले यार Ajjubhai इतना महंगा कौन माइक, इतना महंगा कौन लेता है? तो लेने का एक ही रीज़न था, मेरा चैनल पूरा वॉइस पे चलता था, मतलब फेस नहीं था, तो इस वजह से मैंने माइक पे इतना खर्चा किया था। बट इससे पहले जो मैं माइक यूज़ करता था वो चालीस हज़ार वाला था, और उसके बाद सीधा मैंने जंप मारा, वो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड वाला लिया। तो हाँ, ये वो वाला माइक है। ये हेडफोन है हाइपर एक्स का, ये वाला देखो, एक बढ़िया सा हाइपर एक्स का, ये मेरे पास काफ़ी टाइम से है, amitbhai और मेरे पास सेम ही है।
ये वाला, ये वाला, ये वाला, हाँ पता है ये वाला है
ये है लॉजिटेक का ब्रियो, जो कि फोर के में रिकॉर्डिंग करके देता है, मतलब जब वेबकैम वगैरह करता हूँ तो इससे मैं करता हूँ। और हाँ, मैं टिकटॉकर को ना बहुत पहले छपरी बोला करता था कि भाई रिंग रिंग लाइट लिया, कुछ भी बना रहे हैं और डाल रहे हैं ऐसा
भाई। छपरी कैसे बोलेंगे, ये खुद का तो थोपड़ा था ही नहीं, रिंग लाइट होगा कि तुम्हारे पास? अब आया ना औकात पे, अब रिंग लाइट तो लगाना पड़ेगा मेरी जान।
करके। बट अभी के टाइम में मैंने दो दो रिंग लाइट खरीदी है फेस रिवील के
भाई कॉल अज्जू भाई, कॉल अज्जू भाई, मेरे चैट पे सब लोग कॉल अज्जू भाई, कॉल अज्जू भाई, कॉल अज्जू भाई, कॉल अज्जू भाई बोल रहे हैं। बट गाइस Ajjubhai is a very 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 आलसी इंसान। वो उठता है दोपहर के करीब एक बजे, एक दो बजे उठता है, उसको अभी फ़ोन नहीं कर सकता, वो अभी सोया हुआ होगा। हाँ अगर मैं दोपहर लाइव स्ट्रीम कर रहा होता तो मैं डेफिनेटली कॉल करता, बट इस वक्त Ajjubhai उठते नहीं है जितना मैं जानता हूँ, वो बहुत आलसी है। वो वो सिर्फ फेस्टिवल के वीडियो के दिन सिर्फ उठा होगा इतना जल्दी, वरना वो उठते ही नहीं है। वो उठते हैं एक बजे, तो भूल जाओ कि मैं कॉल करूंगा। वो सुबह के चार बजे तक तो वो Discord में रहता है, अभी उठाएंगे हम उसको, अभी मैं कॉल नहीं कर सकता, ठीक है, वो नींद में होगा, अभी नहीं कर सकता कॉल में।
रहे और डाल रहे ऐसा करके। बट अभी के टाइम में मैंने दो दो रिंग लाइट खरीदी है फेस रिवील के बाद, क्योंकि मेरे फेस पे लाइट चाहिए, वरना जो मेरा कैमरा है वो सही तरीके से लाइटिंग नहीं लेगा और मेरे को नहीं दिखाएगा। तो इस वजह से मेरे को भी रिंग लाइट लेनी पड़ी और मैंने ले ली रिंग लाइट, ऐसा कोई टेंशन नहीं है, रिंग लाइट ले लेने का और लगा देने का, बढ़िया चलता है। तो हाँ, ये सब सिस्टम है, बाकी एसी है, सीलिंग वगैरह तुम लोग देख सकते हो। ये है मेरा गेमिंग सेटअप। हाँ, आपके बाकी जो गेमर है, छपरी गेमर की तरह मैंने सेटअप नहीं किया है कि कहीं पे भी मतलब एलईडी स्ट्रिप लगा दी और लाइटिंग बहुत ज़्यादा, वो ना फिर
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
गेमिंग रूम कम, मेरे को ना चांदनी बार ज़्यादा लगता है। मैंने बार नहीं बनाया है, मैंने गेमिंग रूम बनाया है जो कि गेमिंग रूम की तरह लगेगा।
तुझे क्या प्रॉब्लम है?
हाँ, अभी ना मैं नाइट करता हूँ, मतलब लाइट वगैरह सब बंद कर देता हूँ और एलईडी स्ट्रिप लगाता हूँ, मतलब स्टार्ट करता हूँ एलईडी जो आती है आरजीबी वगैरह, और उसके बाद में दिखाता हूँ कैसा रूम दिखेगा। हाँ, उसका अलग ही लुक होगा, बट हाँ चांदनी बार नहीं लगेगा। बाकी गेमर जो बनाते हैं
भाई दो मिनट में पलट गया ना, अभी रात करता हूँ चांदनी बार बनाता हूँ।
वैसे चांदनी बार नहीं लगेगा, तुमको लगेगा कि नहीं गेमिंग रूम है। तो आ जाओ करते हैं फिर लाइट को बंद और दिखाता हूँ मैं। तो अभी के लिए मैंने सिर्फ आरजीबी लाइट ऑन करी है, तो आप
गाइस सच सच बताना है, चांदनी बार नहीं लग रहा है क्या? लग तो रहा है,
लोग सिनेमैटिक एंजॉय करो।
बट नाइट में अच्छा भी हुआ था ना गेमिंग रूम का, बढ़िया लगता पता है। हे भगवान, फिर लाइट तो ऑन ही हो गया। भाई वायर मैनेजमेंट पे मैं दस में से एक दूंगा, ठीक है। वो एक क्यों दिया है? क्योंकि वो प्लग कम से कम इन है इसलिए, ठीक है।
हम तो उड़ गए जब तुम झुके, जब तुम झुके तब से तुम नजर में आ रुके। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे माला माल, अब तो होना है वही जो बना है जहाँ। अब तो हो गए जमा धीरे धीरे माला माल, अब तो होना है वही जो बना है जहाँ।